हेलो दोस्तों, आप सभी इस वक्त बात करेंगे यहाँ पर एक दिग्गज बैंक के बारे में जिसके अंदर काफ़ी बड़ा निवेश यहाँ पर किया जा रहा है। आपको यहाँ पर बताना चाहूँगा दोस्तों, एफ आई एस तरफ से भी खास कर कर याद रखना, एफ आई एस का जब भी स्टेक बढ़ता है उसके पीछे भी लॉजिक है एंड डी I S का भी। आप यहाँ पर देखेंगे तो आपको नज़र आ जाएगा कि जो मैं बैंक के बारे में बात कर रहा हूँ उसमें एफ आई एस भी निवेश कर रहे हैं, डी I S भी निवेश कर रहे हैं। एंड दोस्तों यहाँ पर राकेश झुनझुनवाला का जो पोर्टफोलियो है, उनके पोर्टफोलियो में जो मैं बैंक का स्टॉक बता रहा हूँ उसमें करोड़ों का निवेश ऑलरेडी है और अभी दिसंबर मंथ में रिसेंटली उनके पोर्टफोलियो में स्टेक बढ़ाया गया उनके वाइफ के तरफ से। तो आप समझ रहे हैं कि इस बैंक में पैसा बनने वाला है, इसकी गारंटी काफ़ी स्ट्रांग है क्योंकि ये स्टॉक और इम्प्रूव नहीं हुआ है। मीन्स इसमें बेनिफिट जो है दोनों तरफ से है। अभी क्या हो रहा है सब कुछ आप पॉइंट टू पॉइंट देखना। यहाँ पर जैसे शेयर होल्डिंग पर फोकस करेंगे तो आपको नज़र आ जाएगा, देखिए काफ़ी इंटरेस्टिंग डिटेल्स। जैसे आप यहाँ पर एफ आई एस का जून महीने से स्टेक देखेंगे, जो यहाँ पर आपको नज़र आएगा कि 7.97 था, फिर वो 8.44 हो गया एंड 8 पॉइंट, यहाँ पर मैं आपको थोड़ा बॉक्स अच्छे से बनाकर बता देता हूँ। देखिए इस बॉक्स को ऑब्जर्व करना, शेयर होल्डिंग कैसे बढ़ रही है वो आप खुद देख सकते हैं। दिसंबर 2022 मीन्स रिसेंटली डाटा जो इस क्वार्टर का है वो भी आ चुका है, तो बहुत ही शानदार पैसा लगाया जा रहा है। एंड ये देखिए इंडिया के जो इन्वेस्टर्स है यानी कि डोमेस्टिक इंस्टीट्यूशनल इन्वेस्टर्स, उनके तरफ से भी देखिए जून में कितना था 13.82, फिर डायरेक्टली 15 हो गया। यहाँ पर ऑब्जर्व कर सकते हैं बहुत ही अच्छा स्टेक उनके तरफ से उठाया गया है डीआईएस तरफ से 13 से फिर 15, 15 से 16। तो नंबर ऑफ शेयर्स अच्छे खासे यहाँ पर बड़े निवेशक खरीद रहे हैं। और कमाल की बात यहाँ पर आपको ये भी बताता हूँ कि पब्लिक ने देखिए स्टेक कैसा बेच दिया, पहले 15% फिर 13 और बाद में से 11। तो उनका स्टेक देखिए डे बाय डे कम किया उन्होंने और बड़े निवेशक ने फटाफट खरीद लिया। मैं जिस कंपनी के बारे में बात कर रहा हूँ उसका नाम है देखिए cenera bank. इस बैंक के अंदर बहुत बढ़िया तरीके से स्टेक खरीदा जा रहा है। Rakesh Jhunjhunwala increase stake in this PSU bank in quarter three, stock raise over the 62% in 2022। Means आप समझ रहे हैं कि कंपनी कमबैक करने की पूरी तैयारी कर चुकी है और इसके एनपीए भी कम हो रहे हैं, कंपनी ने रिड्यूस किए एनपीए। आप यहाँ पर रेशियो देख सकते हैं इसके एनपीए का, यहाँ पर आपको नजर आएगा six point three seven only percent है, जो यहाँ पर पहले था six point nine eight from as June two thousand twenty two. And March में यहाँ पर आप परसेंटेज देखेंगे दो हज़ार बाईस में वो कितना था देखिए सेवन पॉइंट फाइव वन। आप बोलेंगे सर आप ये डिटेल बताते हुए डायरेक्टली एनपीए पे क्यों आ गए? तो देखिए किसी बैंक को चेक करना हो तो उसके एनपीए देखना, यानी कि उसका बिजनेस स्ट्रक्चर कितना सॉलिड है वो एनपीए से पता चलता है, और वो कितना परेशान है यानी कि लॉस में क्यों है। क्योंकि देखिए एनपीए कब कब होते हैं, जब नॉन परफॉर्मिंग एसेट क्रिएट होते हैं। बैंक ने किसी को लोन दिया, एक्स एक्स वाई जेड नाम की कंपनी उसको लोन दिया, उन्होंने रीपे नहीं किया, मीन्स उसको क्या करना पड़ेगा, ये वसूल नहीं हो रहे लोगों तरफ से, तो उसको एनपीए नॉन परफॉर्मिंग असेट बोलकर यहाँ पर डिक्लेयर करना पड़ता है और बैलेंस शीट में जो भी यहाँ पर उनकी जो डिटेल्स होती है फाइनेंशियल उसके अंदर प्रेजेंट करते रहते हो, वो परसेंटेज होता है, उससे डिटेल बैंक की पता चलती है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि राकेश झुनझुनवाला का जो यहाँ पर पोर्टफोलियो उसको अभी उनके वाइफ जो रेखा यहाँ पर झुनझुनवाला है वो हैंडल कर रहे हैं, उनके तरफ से cenera bank के शेयर्स पिक किए हैं, क्योंकि फाइनेंशियल जो रिजल्ट है इसके क्वार्टर थ्री के मीन्स अभी के जो आने वाले दिसंबर के, उसको लेकर डबल डिजिट का परफॉर्मेंस एक्सपेक्ट किया जा रहा है उनके तरफ से, यानी उनको भी पता है और जैसे म्यूचुअल फंड वालों को भी, क्योंकि बिजनेस स्ट्रक्चर इनको बहुत ही अच्छे से जानकारी हो जाती है, डाटा अवेलेबल, क्योंकि बिजनेस के बारे में उन तक अच्छे से अच्छी इंफॉर्मेशन पहुंच जाती है। और ये बात आप देख भी सकते हैं जो ऑलरेडी उनके पास जो स्टेक था देखिए cenera bank का राकेश झुनझुनवाला जी के पास वो कितना था देखिए, ऑलरेडी पहले क्वांटिटीज़ उन्होंने यहाँ पर खरीदी थी और उनका अभी स्टेक यहाँ पर बढ़ भी गया है, जो यहाँ पर आप देख भी सकते हैं किस तरीके से उन्होंने करोड़ों का दाव लगाया इस कंपनी में। एंड आने वाले समय में ये कंपनी भी कितना आगे जा सकती है वो भी आप पूरी डिटेल के साथ देख सकते हैं। अभी उनके कितने शेयर खरीदे उन्होंने वो आपको थोड़ा बता देता हूँ, आपको पता चल जाएगा और आप यहाँ पर देखकर समझ भी सकते हैं। झुनझुनवाला एज नेटवर्थ जो in this increasing marginally to, यहाँ पर आपको यहाँ पर देखने को मिलेगा जो अलग-अलग इनके पोर्टफोलियो के शेयर है। बट यहाँ पर हमारे लिए इंपॉर्टेंट क्या है cenera bank के बारे में, during the quarter three financial year two thousand twenty three as per the regulatory filing Rekha Jhunjhunwala's share holding in Canara Bank stood at, यहाँ पर देखिए नंबर ऑफ शेयर कितने उनके पास, three crore seventy five lakhs ninety seven thousand six hundred यहाँ पर शेयर से आपको देखने को मिलेंगे, जो यहाँ पर two point zero seven and this as increase zero point ये देखिए अभी जो स्टेक बढ़ा है कैनरा में, जो अभी फ़िलहाल जो आप यहाँ पर देख सकते हैं। शेयर होल्डिंग लगातार वो अपनी इंक्रीज करते ही जा रहे हैं यहाँ पर cenera bank के अंदर। और स्टॉक देख सकते हैं अभी 319 पर cenera bank का चल रहा है। इसमें कमाई अच्छी है एंड आप यहाँ पर देख भी सकते हैं कि इसने कितना अच्छा रिटर्न एक साल में निवेशक को कमा कर दिया 45 परसेंट। और लॉन्ग टर्म की जर्नी देखना कुछ भी नहीं है और बहुत कुछ कर कर दिखाना बाकी है। कंपनी और भी बड़े धमाके करने के लिए तैयार है। फाइनेंशियल परफॉर्मेंस इसका डे बाय डे इम्प्रूव हो रहा है, तो आप इसका बेनिफिट ले सकते हैं। ज़रूर अपने रडार पर cenera bank का शेयर आप रखकर आगे बढ़ सकते हैं। जो भी यहाँ पर डिटेल्स थे मैंने प्रेजेंट किए, आपको जैसे ठीक लगे वैसा आप निवेश अपना यहाँ पर इस स्टॉक के अंदर कर सकते हैं। एंड फाइनेंशियल के और डिटेल्स की बात करें तो यहाँ पर इसमें बहुत से पॉजिटिव निगेटिव पॉइंट है। हम पोजीशन बेसिस पर भी माल उठाए, 400-500 तक जाने के बाद बेचकर निकल गए तो भी चल जाएगा। कंपनी आगे बढ़ने की तैयारी में ज़रूर है, ये बात याद रखकर चलना, क्योंकि बैंकिंग सेक्टर काफ़ी स्ट्रॉन्ग तरीके से इम्प्रूव हो रहा है और उसका नतीजा आप इसके प्रॉफिट और लॉस अकाउंट में भी देख सकते हैं। इसके नेट प्रॉफिट की ग्रोथ भी आपको नज़र आएगी। पिछले 2-3 साल से, यानी कि 2021-22 जो यहाँ पर हम देख रहे हैं, उसमें कंपनी ने रैपिडली इम्प्रूवमेंट कर कर दिखाई। ये देखिए 2900 यहाँ पर 50 करोड़ का जो राउंड फिगर यहाँ पर इसका नेट प्रॉफिट था वो बढ़कर 6000 हो गया और फिर 8000 अभी करंट में चालू है। यानी कि कंपनी कितने आगे पहुँच रही वो आप देखकर अंदाज़ा लगा सकते हैं। Thank you so much.